कि ए भगवान आम बेद क्या करूं सब कुस तो इस दुए में हां गया ओ हो मिना भाई बहुत दिनों बाद कैसे अपनी दीदी के घर आना हुआ गुजरा आपकी बहुत याद आ रही थी, तो उसलिए सोचा कि कुछ दिनों आपके पास रहने के लिए आजाओ सब कुछ पकने के बाद सोने की ठाली में केश चल को खाना परोस कर दिया क्यारे केश चंडर, वाज फिर से जवा खेलने आ गया लेकिन जल्द ही उसने वो सोनी की ठाली भी वीर में हार दी कबोतरों ने सुने के चावन की आले श्रिंग कर दिये आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे एक और मौका देने के लिए जानक उसी खतरना प्राक्षिस दिखाई दिया, जो उसी की तरफ आ रहा था ही बगवान, वो आता हूँ राक्षिस तो, इकसानों को खाने वाला राक्षिस जैसे दिखाई दी रहा है अब में क्या करो, कैसे इस राक्षिस से खुद को बचाओ डरहे हुए केश्चंद को अच्छी तरह पता था, उस राक्षिस से छिपके या भाग की तो बचना रिदावमकिन है इसलिए उसने गुलाग चलाना शुरू कर दिया जब राक्षिस केश्चंद के सामें पहुँचा तो केश्चंद ने तरतेवे राक्षिस के आक्मर करने से पहे है उससे कहा नमस्टान मामा, कैसे हुआ? मामा, कौन मामा, किसका मामा? केश्चंद नेरी कन्फ्योज उने का नाट करतेवे पूछा आपका नद क्या से बताना तो मेरा नाम गुरु मापा है मैं एक इंसान का मास खाने वाला राक्षस हूँ हहहहह और अब मैं तुझे खाऊंगा मामा या आप क्या कह रहे हो आपने मांजे को भी कोई खाता है क्या मा तहा पर्टी थी कि इस जंदर में गुरु मापा नाबगन राक्षस रहता है और वो राक्षस मेरा मामा है बताया था गुरु मापा थब्क्यूज होकर सोच्छे लगा ये इंसान कौन है जो उसे अपना आमा बुला रहा है तब ही केश जंदर ने एक ऐसा प्रस्ताव रख दिया मामा मैं तो आपको याद करके हमाने घर में अथिती बनाने के लिए लेने आया था यदि आप चलने को मान जाएंगे तो आपके लिए रोज, दान, चाबल और कई सारे पक्वान के साथ हैसका मास होगा और कभी भी आपको भूका नहीं रहना होगा लेकिन एक समस्या है इस चंदर की बात सुनकर गुरू मापा आप खुश होते हुए कहने लगा समस्या? कैसी समस्या? ये समान में उठाकर यहाँ तक तो लेकर आ गया लेकिन अब मैं बहुत अग्या हो और आपको इसे समान घर तक लेकर जाना होगा उरू मापा ने ठीक है कहा और अपको रुक जंदर से चाने लगे बात में केश्चन ने गाव पहुच गत उसने अपना वादा पूरा किया गुरू मापा पू ठीनाने के लिए पेट भर कर खाना दिया और साथ ही उसे रहने के दिए घर में एक कवरा भी दिया जिसे वो राक्षस की बहुत खुश हुआ मामा आपको इसे रूम में रहना होगा और दावालों आप यहां रहती हो पता नहीं चलना चाहिए ठीक है खोड़े दिनों के बाद अचानक से उसे बच्चे गायब होने लगे लेकिन गाओं के लोगों को पता नहीं था कि कैसे बच्चे गायब हो रहे हैं जब या बात केश चंद्र को पता चली तो उसे गुरु मापा पे शक हुआ ऐसे गाओं की बच्चे तो कभी गायब नहीं होते थे तरहीं ये काम गुरु मापा को तो नहीं केश चंद्रे सच्चाई जहननी के लिए गुरु मापा पे निजर रखने का निश्चे किया एक मत्र रात जब कीश चंद्र वो रहा था उसे गुरु मापा के कबने से कुछ सुनाई दिया जैसे की किसी ने दरवाजा खुल कर बंद कर लिया हो गुरु मापा पहां जाकर आया है सोचकर केश चंद्र गुरु मापा के कबरे की तरक गया दरवाजा बंद था तो दरवाजी के छेट से केश चंद्र अंदर बेहने लगा अंदर जो होती हुए केश चंद्र को दिखाय दिया वो देखकर केश चंद्र एकदव से डर गया क्योंकि अंदर गुरुमापा एक बच्चे को खा रहा था कि इस शल्द का शक्त सच हुआ अगले दिन केश चंद ने ये बात अपने गावालों पो बताई और गावालों को अच्छी तरह से पता था कि गुरुमापा से किसी भी हाल में लड़कर जीतन नहीं जा सकता है और ना ही गाव को कोई आदमें उसे मार सकता है कावी बात शीत करने के बाद गावालों ने गुरुमापा को एक प्रस्ताव रखने का निश्य किया प्रकेश चंद्र गावालों के साथ गुरुमापा के पास जाकर हाथ चोड़कर कहने लगा गुरुमापा आज तक मैंने आपको अपने घर में रखा पर अब और नहीं रख सकते हैं क्यूं क्यूं नहीं रख सकते हैं क्यूंकि हम एक नए और अच्छा प्रस्ताव लेकर आए हैं कैसा प्रस्ताव हम सर्थ गौवाने में कर के लिए एक पूरा भैसी का मास 22 किलो चावल काला अग्दाल और 84 तरीके के विदिन प्रकार की बूजर हर साल एक बाद लेकर नहीं होगा और फी तरी भी इस गाउं में बाकस नहीं आएगी और उनापा ने भी ठीक है कहा और सभी गाउंवालों ने बिटकर तई सारे भूज की साथ उसे तूदी खेल के जंदर में छोड़ दिया उसके बाद गाउंवालों के बच्ची भी गायव उने बंद हो गए और गाउंवाले भी शान पब खुश होकर रहने लगे तिरेंस तो आप रोगों को आज की हमारी कहानी कैसी लगी या आप रोगों को लगता है कि गुरु मापा राक्षस सच में था और क्या वो राक्षस सच में बच्चों को खाता था या ये बस एक कहानी है यदि ये बस एक कहानी में था तो आज में क्यों इतन बहल की लोग ह हर साल एक बात गुरु बापा की लिए टू भी खेल में वोज लिकर जाते हैं या आपको ऐसा पोई नाक्षिस की बारे में कुछ पता है पता है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं और साथ इस वीडियो को डाइक करकी हमें सब्सक्राइब करें नौटिपिकेशन ब कर दो कर दो हमें साथ